हेलो दोस्तों, तो आज हम बनाने जा रहे हैं दही पनीर हांडी। तो आप इसे बहुत ही आसान तरीके से घर में बना सकते हैं। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। तो मैंने यहाँ ढाई सौ ग्राम पनीर लिया है। तो पनीर को हम क्यूब साइज़ में इस तरीके से कट कर लेंगे। तो पनीर का साइज़ अब अपने हिसाब से बड़ा छोटा कर सकती हैं। तो मैं इसे क्यूब साइज़ में पनीर को कट कर रही हूँ ताकि ये बिल्कुल रेस्टोरेंट जैसा बनकर तैयार हो। तो पनीर को मैंने इस तरीके से काट लिया है। देखिए बिल्कुल इस तरीके से हम पनीर को कट कर देंगे और चलते हैं अब अगले स्टेप की तरफ। तो मैंने यहाँ एक बाउल लिया है। तो बाउल में हम डालेंगे एक कटोरी दही। तो ये घर की जमी हुई दही है, तो ज़्यादा खट्टी दही मत लीजिएगा। तो एक कटोरी हम दही डाल देंगे। आधा छोटा चम्मच हल्दी का पाउडर डाल देंगे। आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर डालेंगे। आधा छोटा चम्मच गरम मसाला पाउडर डालेंगे। आधा छोटा चम्मच काली मिर्च का पाउडर डालेंगे। आधा छोटा चम्मच लहसुन का पेस्ट हम डालेंगे। नमक इसमें डाल देंगे आधा छोटा चम्मच। इन सारी चीज़ों को हमें मिक्स कर लेना है। बिल्कुल स्मूथ सा एक बैटर जैसा ये बन जाएगा। तो इस तरीके से बिल्कुल अच्छे से आप फेंट लीजिएगा, मिक्स कर लीजिएगा। और मिक्स करने के बाद इसमें हम डालेंगे एक से डेढ़ चम्मच पनीर टिक्का मसाला। ये ऑप्शनल है, अगर आपके पास है तो ज़रूर ऐड करिएगा, बहुत अच्छा टेस्ट आता है पनीर का। तो अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो मिक्स करने के बाद अब इसमें हम पनीर ऐड करेंगे। तो जो हमने पनीर काटे थे वो हम डाल देंगे। तो सारा पनीर हम डाल देंगे। एक बड़ी साइज़ का प्याज, इसको मैंने चकोर साइज़ में काटा है तो वो हम डालेंगे। चकोर साइज़ में कटा हुआ हम शिमला मिर्च भी डालेंगे। तो सारी चीज़ें डाल देने के बाद अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि जो हमने दही का मिक्सचर तैयार किया है वो पनीर के ऊपर, प्याज के ऊपर, शिमला मिर्च के ऊपर अच्छे से कोट हो जाए। तो अच्छे से आप इसे मिक्स कर लीजिएगा बिल्कुल हल्के हाथों से ताकि पनीर ना टूटे। तो देखिए मैंने मिक्स कर लिया है, बिल्कुल इस तरीके से हम कर लेंगे। तो चलिए अब हम गैस की तरफ चलते हैं। तो मैंने एक गैस पे पैन रख दिया है। इसमें हम डालेंगे दो से तीन बड़ा चम्मच सरसों का तेल। अगर आपके घर में जो तेल इस्तेमाल होता हो आप तो वही ले लीजिएगा। और बस पनीर का मिक्सचर जो हमने तैयार किया था वो हम डाल देंगे। और बस पनीर को हमें बिल्कुल हाई फ्लेम पे तीन से चार मिनट के लिए भून लेना है ताकि पनीर थोड़ा हमारा लाल हो जाए। तो अच्छे से मिक्स कर लेते हैं, चला लेंगे। और गैस का फ्लेम हाई करके आप इसे तीन से चार मिनट के लिए भून लीजिएगा। और देखिए पनीर को भूनते हुए चार मिनट हो चुकी हैं। तो पनीर अभी लाल नहीं हुआ है, लेकिन बस हमें तीन से चार मिनट के लिए इसे भूनना है। तो इसे हम निकाल लेते हैं। और पैन इस गैस पे मैंने फिर से रख दिया है। तो इसमें हम डालेंगे दो से तीन छोटा चम्मच सोयाबीन ऑयल, आधा छोटा चम्मच जीरा डाल देंगे।
खड़े गरम मसाला हम डालेंगे इसमें बड़ी इलायची, छोटी इलायची, लौंग, दालचीनी और काली मिर्च के कुछ दाने। लाल हो जाने देंगे इन सारी चीज़ों को। और जैसे ही लाल हो जाएगा, एक बड़े साइज़ का बिल्कुल बारीक कटा हुआ हम प्याज डालेंगे। अच्छे से मिक्स कर लेंगे, चला लेंगे इसे हम। और प्याज को हमें दो से ढाई मिनट के लिए बिल्कुल लाल करके भून लेना है। तो अच्छे से चला लेते हैं। और इसमें हम डाल देते हैं आधा छोटा चम्मच लहसुन का पेस्ट, आधा छोटा चम्मच अदरक का पेस्ट। नमक इसमें हम स्वाद के अनुसार ऐड करेंगे, एक छोटा चम्मच नमक हम डाल देंगे। और बस प्याज के साथ लहसुन अदरक को भी हमें भून लेना है। तो गैस का फ्लेम आप मीडियम टू हाई करके प्याज को लाल करके भून सकते हैं। और देखिए प्याज को भूनते हुए एक मिनट हो चुका है, तो फ़िलहाल एक मिनट के लिए और ढक देते हैं। और देखिए फाइनली दो मिनट हो चुके हैं प्याज को भूनते हुए, तो प्याज काफ़ी लाल हो गया है। तो अब इसमें हम ऐड करेंगे एक बड़ी साइज़ का टमाटर का पेस्ट डाल देंगे और बस मिक्स कर लेंगे, चला लेंगे हम। और आधे से एक मिनट के लिए इसे भी हम भून लेंगे। तो गैस का फ्लेम आप हाई करके आप इसे भून सकते हैं। और एक मिनट जैसे ही हो जाएगा, कुछ सूखे मसाले ऐड करेंगे तो आधा छोटा चम्मच हल्दी का पाउडर डालेंगे और एक बड़ा चम्मच हम डाल देंगे लाल मिर्च का पाउडर, एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर, आधा छोटा चम्मच काली मिर्च का पाउडर डाल देंगे, आधा छोटा चम्मच गरम मसाला पाउडर डाल देंगे, एक छोटा चम्मच हम डाल देंगे किचन किंग मसाला पाउडर। और बस मसाले को हमें दो से तीन मिनट के लिए भून लेना है ताकि मसाले में से तेल जब तक बाहर ना आ जाए तो तब तक आप उसे भून लीजिएगा। और दो से तीन मिनट में ये काफ़ी अच्छे से लाल हो जाता है मसाला। तो अच्छे से मिक्स कर लेंगे, चला लेंगे हम। फ़िलहाल इसे ढक देते हैं बिल्कुल लो फ्लेम पे। और देखिए इसे भूनते हुए ढाई से तीन मिनट हो चुका है तो मसाले ने तेल रिलीज़ कर दिया है। तो मिक्स कर लेते हैं, चला लेते हैं। तो अब इसमें हम पानी ऐड करेंगे। तो पानी आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो मैं ये सब्ज़ी थोड़ा सा ग्रेवी वाला बना रही हूँ, तो मैंने यहाँ एक कप पानी डाला है। फ़िलहाल इसे ढक देते हैं एक मिनट के लिए। और देखिए एक मिनट हो चुका है, ग्रेवी में काफ़ी अच्छे से उबाल आ गया है। तो मिक्स कर लेंगे, पहले इसे हम चला लेते हैं। और चला लेने के बाद अब इसमें हम फ्राई किया हुआ पनीर हम डाल देंगे, चला लेंगे इसे हम। ये paneer ki sabji बहुत ही टेस्टी बनती है, बिल्कुल रेस्टोरेंट की तरह बनती है। तो बस अब इसमें हम डाल देंगे एक छोटा चम्मच डाल देंगे कसूरी मेथी और बारीक कटा हुआ हरा धनिया पत्ता और मिक्स कर लेंगे इसे हम।
पनीर की सब्ज़ी तो आपने कई बार कई तरीके से बनाए होंगे, लेकिन एक बार आप इस तरीके से पनीर बनाइएगा, बहुत ही टेस्टी लगता है, बिल्कुल रेस्टोरेंट जैसा बनकर तैयार होता है। तो इसे हम ढक देते हैं बिल्कुल लो फ्लेम पे चार मिनट के लिए। और देखिए चार मिनट हो चुका है पनीर को पकते हुए, तो बहुत अच्छी खुशबू आ रही है पनीर की सब्ज़ी की। तो चला लेते हैं इसे हम। देखिए कितनी अमेजिंग ये सब्ज़ी बनी है फ्रेंड्स, बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में। तो एक बार आप इस तरीके से दही पनीर हांडी ज़रूर बनाइएगा, आपको ये पनीर की सब्ज़ी बहुत ही पसंद आएगा। तो एक बार आप इस तरीके से पनीर की सब्ज़ी ज़रूर बनाइएगा। तो बस गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और सब्ज़ी को थोड़ा सा ठंडा हो जाने देंगे। तो चलिए अब हम चेक कर लेते हैं। और ये लीजिए पनीर की सब्ज़ी हमारा बनकर तैयार हो गया है, बिल्कुल रेस्टोरेंट की तरह। देखिए बिल्कुल रेस्टोरेंट की तरह लगता है ये सब्ज़ी खाने में। और बस आप इसे तंदूरी रोटी के साथ खा सकते हैं, नान के साथ खा सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगता है। तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि नोटिफिकेशन आपको मिल सके। Thank you.